नमस्कार किसान साथियों, और स्वागत है आज हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज इस वीडियो क्लिप में अपन बात करेंगे धनिया फसल में बीज दर, बीजोपचार और इसकी बुआई की उन्नत तकनीक के बारे में। तो किसान साथियों, सबसे पहले तो अपन को अच्छी उन्नत किस्म का बीज का चयन करना है, जिससे अपने फसल में लौंगिया रोग, छचा रोग ऐसे ना है, इसलिए रोग प्रतिरोधक किस्म का चयन करें। उसके बाद किसान साथियों, जैसे कि अपनी जो बीज दर रहती है वो सिंचित क्षेत्र में 15 से 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से रहती है और असिंचित जो क्षेत्र होता है वहाँ पर अपन को बीज दर बढ़ानी पड़ेगी, तो 25 से 30 किलोग्राम बीज दर प्रति हेक्टेयर की दर से अपन काम में लेंगे। तो जैसे कि अब ये रोग आते हैं अपनी फसल में, तो ये क्यों आते हैं? तो किसान साथियों, सबसे पहले रोग तो एक तो बीज जनित होते हैं जो अपने पुराने बीज में होते हैं, या फिर या भूमि जनित होते हैं। तो एक तो अपन को उन्नत किस्म का बीज का चयन करना है जो रोग प्रतिरोधक हो, इसलिए तो बीज जनित रोगों से अपन बच जाएंगे। दूसरा भूमि जनित रोगों के लिए तो अपन को फसल चक्र अपनाना है, ताकि फसल चक्र अपनाने से क्या होगा, जो भूमि जनित जो फंगस है उससे अपनी फसल को सुरक्षा मिल जाएगी। अब अपन इसकी बात करते हैं बुआई के लिए। तो किसान साथियों, इसकी बुआई के लिए अपन को जो इसका जो धनिया का दाना होता है उसको अपन को दो भागों में फोड़ लेना है और उसको फोड़ते समय ये ध्यान रखें कि जो अंकुरण वाला भाग नष्ट ना हो पाए, ताकि अपना अंकुरण प्रतिशत अच्छा बना रहे। बीज को बुआई से पहले 12 से 14 घंटा 12 से 14 घंटे तक पानी में भिगो लें, ताकि उसका अंकुरण जल्दी से जल्दी हो सके। और इसकी बुआई करते समय इसकी जो लाइन टू लाइन की दूरी है वो 25 से तीस सेंटीमीटर रखनी है अपन को, और पौधे से पौधे की दूरी पाँच से दस सेंटीमीटर रखनी है, ताकि अपने फसल अच्छी, पौधे अच्छी बनी रहे। साथियों, अब बात आती है इसके बीज उपचार की। तो अपन को लौंगिया रोग यानी स्टेम गोल, जिसमें क्या होता है कि जो इसके दाने होते हैं वो लौंग जैसे हो जाते हैं और अपने उत्पादन पर बहुत विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो इससे सुरक्षा के लिए अपन को hexacanzole पाँच परसेंट इसी का जो दो एम एल प्रति किलो बीज की दर के हिसाब से अपन इसमें बीज उपचारित कर सकते हैं, या फिर जो propicanazole आता है पच्चीस परसेंट इसी का, उसका भी अपन जो दो एम एल होता है वो प्रति किलो बीज के हिसाब से अपन इसमें काम में ले सकते हैं और बीज उपचारित कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि अपने जो फसल में, खड़ी फसल में लौंगिया रोग आता है उससे अपन को काफ़ी हद तक सुरक्षा मिल जाएगी। अगर आपके खेत में दीमक की समस्या है या फिर कोई अन्य कीट की समस्या रहती है तो आप क्लोरोपाइरीफॉस का भी अपन तीस सीसी जो रहता है उसका अपन इसमें बीज उपचार कर सकते हैं। बाकी जो पीएसबी कल्चर है जिसमें फास्फोरस विलायक जीवाणु होते हैं, ये अपने खेत में जो पहले की जो फास्फोरस पड़ी रहती है जो अपने पौधों को मिल नहीं पाती है, उसको अवेलेबल फॉर्म में कन्वर्ट करके पौधे को अवेलेबल कराता है, तो आप पीएसबी कल्चर से भी उपचारित कर सकते हैं। तो किसान साथियों, अगर आपको हमारी जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी पहुंच सके। जय हिंद, जय किसान साथी।